गाइज अगर आप अपने paytm सेविंग अकाउंट को क्लोज करना चाहते हैं, यानी कि गाइज अगर आप अपने paytm सेविंग अकाउंट को बंद करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। जी हाँ गाइज, क्योंकि गाइज आज की इस video में आपके सामने अपना paytm सेविंग अकाउंट बंद करने वाला हूँ, यानी कि क्लोज करने वाला हूँ। आपको गाइज बिल्कुल लाइव देखने को मिलेगा कि कैसे paytm सेविंग अकाउंट क्लोज करते हैं। बस गाइज आपको क्या करना है, video को थोड़ा ध्यान से देखना है, एंड तक देखना है। अगर गाइज आप इस video को एंड तक देखोगे तो उसके बाद गाइज आप भी बिल्कुल आसानी के साथ अपना paytm सेविंग अकाउंट क्लोज कर सकते हैं, ठीक। लेकिन गाइज video शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर लो, क्योंकि गाइज ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ रोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। तो चलिए गाइज video शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो guys Paytm saving account close करने के लिए आपको सबसे पहले अपने paytm ऐप को अपडेट करना होगा, यानी कि गाइज इसको आपको दोबारा से डाउनलोड करना है, क्योंकि गाइज इसमें कुछ बहुत सारे नए अपडेट्स आए हैं। इसलिए गाइज आपको क्या करना है, आपको अपने paytm ऐप को दोबारा से ये मतलब डाउनलोड करना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जा करके आप बिल्कुल आसानी के साथ इसको अपडेट कर सकते हैं, ठीक। तो गाइज अपडेट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है वो डालना है, पासवर्ड डालना है, आपको यहाँ पर लॉगिन हो जाना है। तो गाइज जैसे आप लॉगिन हो जाओगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। देखिए गाइज अब आपको video को ध्यान से देखना है आपको करना क्या है। देखिए गाइज सबसे पहले आपको आ जाना है लेफ्ट साइड, यहाँ पर आपको अपना लोगो मिलेगा। सिंपली गाइज सबसे पहले आपको इस लोगो पे क्लिक करना है। तो गाइज जैसे आप लोगो पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर गाइज आपको लास्ट एंड पे आ जाना है। यहाँ पर आपको लास्ट एंड पे एक ऑप्शन मिलेगा twenty four into seven help and support. Simply guys आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइज जैसे ही आप twenty four into seven help and support पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ से गाइज आपको थोड़ा थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर गाइज आपको एक ऑप्शन मिलेगा choose a service you need help with. यहाँ पर गाइज आपको नीचे आना है, यहाँ पर ही दिखाएगा व्यू ऑल सर्विस, इस पर क्लिक करना है। तो गाइज जैसे आप व्यू ऑल सर्विस पे क्लिक करोगे यहाँ पर बता रहे हैं recharge and bill payments, Paytm wallet, Paytm KYC, travel. यहाँ से गाइज आपको फिर से नीचे आना है थोड़ा थोड़ा, जब तक गाइज आपको सेविंग अकाउंट वाला ऑप्शन नहीं मिलेगा तब तक आपको नीचे आना है। जैसे गाइज यहाँ पर मुझे सेविंग अकाउंट वाला ऑप्शन मिल गया तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। ये गाइज अब यहाँ पर लिखा है सेविंग अकाउंट, यहाँ पर लिखा है एडिंग मनी। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट चूज करना है। उसके बाद बता रहा है let us know the issue you are facing, यहाँ पर चैट विद अस पे क्लिक करना है। गाइज मैं बता दूं यहाँ पर जो गाइज मैंने इनके साथ रात को चैट की थी, यहाँ पर मैं ना मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सका ना मैं मतलब स्क्रीनशॉट ले सका। जैसे गाइज यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट ले रहा था इस तरह से।
यहाँ पर बता रहा था the app does not allow, यहाँ पर आप देख सकते हैं the app does not allow taking screenshot, ठीक। इसलिए गाइज यहाँ पर मैं ना स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सका ना मैं ये क्या बोलते हैं ये स्क्रीनशॉट ले सका। तो गाइज आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले आपको ये मैसेज आएगा इस तरह से, hi I am your personal Paytm assistant, what can we help you with, ठीक। आपको क्या करना है गाइज, आपको यहाँ पर छः सात ऑप्शन दिखाए गए, आपको गाइज क्या करना है, उन ऑप्शनों में से गाइज आपको एक ऑप्शन मिलेगा issue with my saving account, आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है, ठीक है। जो मैं बताऊंगा गाइज वैसे ही आपको बिल्कुल सेम करना है, इसलिए गाइज बोल रहा हूँ कि वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप वीडियो को एंड तक नहीं देखोगे तो गाइज आप जो समझ नहीं सकोगे कि मतलब क्या करना है क्या नहीं करना है, इसलिए गाइज आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ यार वीडियो को एंड तक देखना। देखिए गाइज, तो गाइज जब आप ये वाला ऑप्शन चूज़ करोगे उसके बाद आपको एक वहाँ से एक और मैसेज आएगा, please tell us more about the issue. यहाँ पर आपको फिर से मतलब छः सात ऑप्शन दिखाएगा। आपको गाइज क्या करना है, आपको उन ऑप्शनों में से ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है, I want to close my saving account. तो गाइज जैसे आप ये वाला ऑप्शन चूज़ करोगे I want to close my saving account, उसके बाद गाइज आपको पाँच छः मैसेज एक साथ आएंगे। ये बोलेंगे कि भाई आप जो अपना ये क्या बोलते हैं इसको बंद क्यों करना चाहते हैं, हम तो आपको इंटरेस्ट देते हैं फाइव परसेंट, ये five point five percent interest देते हैं, ये करते हैं वो करते हैं। इधर आपको गाइज कुछ नहीं करना है, आपको इस तरह से नीचे नीचे आना है, आपको वहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा yes I want to close my saving account और दूसरा वाला ऑप्शन मिलेगा नो वाला। अगर आप अपने सेविंग अकाउंट को बंद करना चाहते हैं आपको यस पे क्लिक करना है, जिसकी यहाँ पर मैंने यस पे क्लिक किया है। अगर आप अपने सेविंग अकाउंट को बंद नहीं करना चाहते हैं तो आपको नो पे क्लिक करना है। इसकी गाइज यहाँ पर मैंने यस पे क्लिक किया, yes I want to close my saving account, ठीक। उसके बाद गाइज आपके फिर से मैसेज आएगा, वहाँ से तीन चार मैसेज आएंगे। यहाँ पर गाइज आपसे कुछ मतलब रीज़न मांगा जाएगा कि भाई आप जो है अपना सेविंग अकाउंट क्लोज क्यों करना चाहते हैं, ठीक। आपको गाइज क्या करना है, वहाँ पर ये मतलब आठ दस मतलब ये ऑप्शन दिखाएगा, आप उनमें से कोई भी चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि गाइज यहाँ पर क्या है, मैंने I have stop using my mobile number, आप कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। के बाद बता रहे हैं declaration I hereby agree, आप मतलब एग्री हो क्या, हम अगर इसको बंद करेंगे आप एग्री हो? जी हाँ गाइज हम एग्री हैं, I agree choose करना है। तो गाइज मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, अगर आपके सेविंग अकाउंट में पैसे होंगे उनका आपको मतलब पहले ट्रांसफ़र कर लेना है, उसके बाद गाइज आपको मतलब इसको डिलीट करना है, ठीक। वरना गाइज ये फिर भी आप डिलीट कर सकते हैं, लेकिन गाइज वो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, फिर आपको जो ये मतलब कैंसिल चेक होता है उसका मतलब फ़ोटो देना पड़ेगा ये वो। इसलिए गाइज आपको क्या करना है, आपको सेविंग अकाउंट को खाली रखना है, उसके बाद इसको डिलीट करना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको स्किप वाला ऑप्शन चूज़ करना है। उसके बाद बता रहे थे यहाँ पर गाइज, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया था, अ, कितने नौ बजकर उनतालीस मिनट पे मैसेज यहाँ से किया था मैंने स्किप। तो उसके बाद यहाँ पर बता रहे थे कि भाई हम जो है आपको चार घंटे के बाद यहाँ पर ये मतलब जवाब देंगे, ठीक है ना गाइज। यहाँ पर आप देख सकते हैं we are working on resolving your issue and we will respond within four hours, ठीक है। आपको गाइज क्या करना है, लगभग आपको चार घंटे वेट करना है, ठीक। जैसे गाइज अब मैं चार घंटे के बाद फिर से आता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले मतलब उस वक्त क्या था, मैंने नौ बजकर उनतालीस मिनट यानी कि इक्कीस बजकर थर्टी नाइन मिनट पे, अब मैं आ गया यहाँ पर मुझे मैसेज आया बारह बजकर छब्बीस मिनट, ये यहाँ पर दिखा रहा है जीरो जीरो टू सिक्स, इसका मतलब है गाइज़ बारह बजकर छब्बीस मिनट। ये मैसेज आपको कहाँ मिलेगा, जैसे गाइज़ यहाँ पर मैं बैक आऊँगा, यहाँ पर भी गाइज आपको जैसे आप मतलब ट्वेंटी फोर इंटू सेवन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर ये पहले ही दिखाएगा your recent tickets issue with my saving account. यहाँ पर गाइज आपको इस पे क्लिक करना है। देखिए गाइज यहाँ पर इन्होंने ये बताया है, कुछ बंदों को इंग्लिश नहीं आती होगी, मैं आपको हिंदी में भी समझाऊंगा ये क्या बोल रहे हैं। तो गाइज ये क्या बता रहे हैं कि भाई हमें दुख हो रहा है, आप अपना paytm सेविंग अकाउंट बंद कर रहे हैं, ये वो। आपको गाइज क्या करना है, अब आपको कुछ नहीं करना है। ये बता रहे हैं कि भाई हम जो है आपको इस नंबर से कॉल करेंगे। तो मुझे लगता है गाइज बस कुछ ही घंटों में या एक दो दिन के अंदर अंदर ये कॉल करेंगे। अभी तो मुझे कॉल नहीं आई। वो बोलेंगे कि भाई आप जो है अपना paytm सेविंग अकाउंट बंद क्यों करना चाहते हैं। तो गाइस आपको कोई अच्छा सा तगड़ा सा मतलब कोई रीज़न देना है, आप बोलना फिर हमें मतलब मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं या कुछ भी बोलना जिससे कि गाइस वो मान जाए, ठीक है ना गाइस। इसलिए गाइस आपको क्या करना है, अच्छा सा बहाना बोलना है उनको, उसके बाद गाइस आपका सेविंग अकाउंट बंद कर दिया जाएगा। ओके गाइस, बस गाइस ये तरीका है paytm saving account close करने का। आई होप video आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर गाइस आज की वीडियो आपको पसंद आई तो video को एक लाइक करना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेना। तो बस गाइस इस video में इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।